इस्ट्रेस के विज़े से होने वाले लोंग टम इफेक्स आज इसके बारे में आपसे बात करने वाला हूँ जब कोई इंसान stress या anxiety से बहुत लंबे समय से गुजर रहा होता है तो उसकी बोड़ी पे काफी negative effects होते है ये effects उसकी बोड़ी के almost हर system को affect करते है आज मैं आपसे stress के होने वाले long term side effects के बारे में बात करूँगा जब किसी की life में कोई stress आता है तो हमारे brain का एक area होता है hypothalamus वो activate हो जाता है और ये activate होके उस stress को cop up करने के लिए एक gland होती है जो हमारे kidney के उपर की तरफ होती है adrenal gland उसको stimulate करता है और वहाँ से कुछ hormones release होते हैं जिसमें cortisol नाम का एक hormone होता है ये hormone हमारी body को prepare करता है उस stress से fight करने के लिए जिससे हमारी heart beat बढ़ती है हमारा blood pressure बढ़ता है हमारी body के अंदर energy की supply बढ़ जाए इसके लिए sugar का level बढ़ जाता है और जो body functions essential नहीं होते हैं उस समय के लिए उनको शान्थ कर देता है जैसे के हमारी growth का process हमारा digestive system हमारा reproductive system और हमारा immune system इस hormone की वज़े से हम उस stress को fight कर पाते हैं लेकिन अगर कोई इनसान लंबे समय से stress से गुजर रहा होता है तो constantly उसका यह hormone level body में बढ़ा ही रहता है जिसके वज़े से हमारी body बे बहुत negative effects आने शुरू हो जाते हैं अगर हमारे body में cortisol का level constantly बढ़ा रहता है stress की वज़े से उसकी वज़े से blood का pressure बढ़ा रहता है cholesterol level बढ़ने लग जाता है जिसकी वज़े से cardiovascular diseases होने के chances बढ़ जाते हैं heart attack या brain stroke होने के chances बहुत जादा हो जाते हैं blood sugar level हमेशा हाई रहने की वज़े से diabetes होने के संभावना बढ़ जाती है उसके वज़े से kidney failure nerve damages या IE problems आनी शुरू हो जाती है digestive system को constantly suppressed होने के वज़े से gastric symptoms आने शुरू हो जाते हैं gastritis रहना खटा पानी गले में आना weight gain होना शुरू हो जाता है हमारा immunity बहुत कम हो जाती है जिसकी वज़े से infections बहुत जल्दी जल्दी होते हैं और long term में cancer तक होने की संभावना बढ़ जाती है जिसकी वज़े से हमारी aging की speed बढ़ जाती है और हम बहुत जल्दी बुढ़े दिखने लग जाते हैं high cortisol की वज़े से हमारी sex hormones कम हो जाते हैं और infertility तक की समश्या हो सकती है high stress level की वज़े से हमारी bones कमज़र होने लग जाती है osteoporosis होने लग जाता है depression में जाने की संभावना बढ़ जाती है और dementia और Alzheimer disease जैसे विमारियां भी जल्दी आनी शुरू हो जाती है दोस्तो इस वीडियो का मकसद यह है कि अगर आपके आसपास में कोई लंबे समय से stress से गुजर रहा है तो उसको इन सब side effects से बचाना जरूरी है इसलिए जरूरी है कि उससे किसी psychiatrist के पास ले जाया जाए और जल्दी से जल्दी उसको stress से बाहर निकाला जाए झाला जरूरी है